B.H.C. Part, First, Botany, Second, Microbiology, Micrology and Plant Pathology के अंत्रगत आज हम बेक्टिरिया के बारे में पढ़ेंगे, अर्थार जीवानों के बारे में पढ़ेंगे जैसा कि हम जानते हैं Microbiology, Micology और Plant Pathology Microbiology is the branch of biology which deals with the study of structure, physiology and reproduction of micro-organism अर्थार जीविग्यान की वह साका जिसके अंत्रगत सुक्षम जीओं में सवरूप उनकी सरचना जनन कारे की एंउपा पच्चे का अध्यन किया जाता है Microbiology कहलाती है सुक्षम जीव Unicellular and Monticellular सुक्षम आकार के organism है जो air, water, soil, dead material, animals and plants पर पाये जाते हैं बैक्टिरिया, वाइरस, फंजाई, समयलगी, सम मोड्स, माइको प्लाजमा और प्रोटो जोवा सुक्षम जीओं के अंत्रगत आते हैं अर्थार्थ, Micro Organism, सामानत है 100 mm व्यास तक के सभी जीव microbes कहलाते हैं तो Micro Organism, several classes of living beings based on the organization of their cellular structure All living cells can be divided into two groups, that is eukaryotic और prokaryotic जैसे कि हम जानते हैं, सभी कोशिकाएं होती हैं, वो दो प्रकार की होती हैं eukaryotic cell type और prokaryotic cell type eukaryotic cell type के अंदर animal, plants, fungi, protozoa और algae आते हैं तथा prokaryotic cell type के अंदर bacteria और blue grain algae आते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि archibacteria versus eubacteria और अर्था और अर्ची बार्ची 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 and in a very safety lexus. So basically, all extreme environments, some of them can live, even live with no oxygen. U-bacteria are a group of a unicellular organism and are similar to arches in not having cell nucleus or organism. जैसे कि यह हम दो प्रकार के बेक्टेरिया होते हैं, U-bacteria, जो true bacteria होते हैं या वास्फिक bacteria होते हैं. अब what are bacterias? Bacteria क्या है? यह single-celled organism हैं, बहुत ही small होते हैं. Need a microscope to see. जीवानों को देखने के लिए microscope या सुक्षमदर्स्टी के दूद पढ़ती है. Can be found on most material and surface. Billions on and in your body right now. तो यह जो bacteria हैं, जीवानों हैं, यह unicellular and procreatic सुक्षम जीव हैं, जिनने के लिए सुक्षम दर्सी की सायता से देखा जा सकता है. यह सर्वेगापी हैं. Also the definition of bacteria. Bacteria, this is a procreative marquar organism is a single-celled microscopic organism that lack nuclei and other organized cell structure. Bacteria is the plural form of bacterium. While several bacterial species are pathogenic, capable of causing disease, most are non-infectious and many have critical roles in the decay, fermentation, nutrition recycling and nitrogen fixation. Bacteriae are usually classified as gram-positive or gram-negative based on a basic microbiological staining procedure called the gram-staining. They come in a variety of shapes and sizes. Brief history of bacteria. जिसे कि हम जानते हैं, जीवानों एक कोशी किये एवं प्रोकिरिटिक सुक्षम जीव हैं, जीने हैं केवल स्यूंक तो सुक्षम दर्सी की सायता से देखा जा सकता है. इनकी खोज, हॉलेंड इवासी, एंटोनी वाल लिवान होग, सोडा सुच्छेतने की थी, देखने पर जल, लार, एंटों के खुर्चिवे मेल से विभिन परकार के छोटे-छोटे जीव दिखाए दिये, जीने एनिमे कुलेक का नाम दिया, जो की रोईल सोसाइटी और बोटेरिकल में उनका पेपर प्रजेंटिशन हुआ. इस खोज के लिए उन्हें फादर ओफ वेक्टेरियलोजी भी कहा जाता है। बेक्टेरियलोजी अर्थात वनस्पति विग्यान की वहसा का, जिसमें जीवाणों की सरचना, उपापच्चे, एम प्रजरन का अध्यन के जाता है। बेक्टेरियलोजी या जीवाण विग्यान केहलाती है। 1780 में Karronus Lenius ने इन सुक्षम जीवों को वर्मीस बन्सू में रखा 1889 में इन सुक्षम जीवों को अनामकरण एरेंबरन बैक्तेरिया या जीवन के रूम में कारी किया बैक्टेरिया का साब दिकर्थ बैक्टेरिया इक्वरिट्व इसमाल स्टिक्स अर्था छोटी छड़ के रूप में होता है 1867 में नागेली ने बैक्टेरिया को प्लांट किंग्डम के क्लास साइज हुमाई सिटीज में वर्गिकरत किया था 1864 में जीवाणों की उत्पर्ति एं प्रकरति के बारे महतोपुन जानकरी लुई पास्चोर के द्वारा प्रदान की गई थी 1866 में रोबर्ट कोच ने प्रमानित किया कि पस्वों के एंथर एं मनुष्य के टेवी वेकॉलेरा भी जीवाणों के संक्रमन से होती है उन्होंने रोगों की जीवाणों दर उत्पति अथार जरम थोरी ओप डिजेज का प्रतिपादित किया जिसे कोच पोस्चूल्स कहते हैं इसके लिए उन्हें 1905 में नोबल प्रुस्कार से सम्मानित किया गया 1872 में कोहें ने जीवाणों में सेलवाल या कोशी का बित्ती की उपस्तिती के बारे में जान कर दी इसी आधार पर उन्हें प्लांट किंग्डम में रखा गया जीवाणों का पादप रोगों में महत्वपून योगदान है वो सरपथम बुरिल 888 ने बताया तथा बताया कि जीवाणों द्वारा भी पादप रोग होते हैं 1888 में बेंजलिंग ने लेग्यूम पोदों में राइजोबियों जीवाणों की उपस्तिती तथा उनका नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में बताया 1950 के दसक में एलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोफ और स्टर्निंग टेक्निक के विकास के साथ ही जीवाणों का अध्यान भी बढ़ता गया इस परकार से इसका स्ट्रीम देखते हैं इतिहास में इसका जो डावलोप्मेंट हुआ वरतमान में बहुत सारी विग्जानिकों के योगदान में आता रहे हैं अब है साई जो बैक्टिरिया बैक्टिरिया आर अरलियर फ्रॉम्द लाइफ फ्रॉम्द आर्थ देर फोसल्स आर फाउंड 2.5 बिलियन एर अगो unit of measurement bacteriology is the micron अर्थार जीवाणों को जो मापनी की काई है वो micron में होती है और जीवाणों की ज्यान के अंतरगत हम जीवाणों की सरचना उपापच्चे यहों प्रजनन का ज़न करते हैं bacteria of medical importance की होते हैं तथा यह 0.2 से 1.5 um in diameter में और 3 से 5 um in length में होते हैं bacteria are found everywhere on earth in soil, water, air, deep, with crust, radioactive vest and acidy coat spotting में a single gram of soil contain 40 million bacteria while a million bacteria found in an mlo of a fresh water however only few of these are harmful to human body cause disease they produce more oxygen than plants the bacteria is derived from a latin a greek bacteria meaning can again उसका साबदी करत होता है small stick या road या छोटी छड बैक्टिरिया एक सुक्षम जीव with few micrometers in length and heavy wide range range of shape round oval red spiral even प्रकार के इन क्या कार होती है जैसे कि पहले बता चुके एंटोरी लिवान हुक ने इनकी खोज की और इनको anime collects नाम दिया था इस प्रकार हम बैक्टिरिया का करेक्टरिजेशन करते हैं तो कुछ important characterization reproduce by a mytose sexual asexual form of reproduction many bacteria from spores some bacteria are ototrophs while some are hytootrophs most grow best at pH of 6.5 7 many act as a decomposable recycling nutrients size of bacteria range between 0.5 to 5 meter they are prokaryotrophs सेव नो मेंब्रेन बाउंड नुकलियन मैट्रोगंडियों है वे सिंगल क्रोमोसोम वे जनेटिक मैटेरियल एंक्लोज ए राइज सेल रिजट सेलवाल मेड़ाव पेप्टो ग्लाइकॉन सम बैक्टेरिया अलोंग विद प्लाजमा मेंब्रेन कंटेंड एडिशनल मेंब्रेन कारड केप्सूल क्रेक्रेक्टरिशन यानि जो जनल कर्Еक्टर सें सेंड जीवाणों के कि जनल करेक्टर में बैक्टेरिया ओमनीप्रेजिएंड सरव्यापी ओते है वाटर आर्थ यर पर सिंपल युनिसल्लूलर एनप्रो क्रॉट्रोडियों माइच्रॉर्ग्रों में सेल वाल जो में वो में मुभाकायड की बनी होती है अर्थार्थ इस में सेल लूज Isn't नहीं पाया जाता है ब्लू-ग्रीन एल्गी की तरह जिवानों में भी केंद्रेक सुष्ट पस्ट नहीं होता। अर्थार बेक्टिरिया के नुकलियन मेंब्रेन नुकलियोलियस नहीं पाये जाते हैं, प्रन्तों इन्ने में RNA और DNA दोनों प्रकार के नुकलियक एसिड पाये जाते हैं। विभीन प्रकार के कोशिखांग जैसे मैट्रोकांट्रिया, गोलजी बोडी, प्लास्टिट, एंडोप्लाजिम ग्रेटिवलम का भाव होता है। माइटो कांटिया का जो कारे फंक्षन ए वह इन में इन्फोल्डेट जो साइटो प्लाजमे है वह मैंब्रेन के दुबरा इस्थित मैंब्रेन में स्थित मिसो सहम के दारा किया जाता है जीवानों कोशिकाओं में सिंगल DNA एक्रोमसोम्स को प्रदस्थित करता है इसकारण सिंगल DNA या एकल DNA जीवानों सेल हैपलोड होती है बेक्तिरिया में या जीवानों में जो वेजेटेटीव रिप्रोडक्षन है वो बाइनरी एफिशियन cyst budding M. conidia के दोवारा होता है तथा asexual reproduction है a langig general है वो conidia motalisperms and endosperm के दोवारा होता है तथा langig general जहां तक जीवानों में true sexual reproduction की बात है वो absent होता है प्रंतु some bacteria में genetic recombinations are reported यानि कि कुछ जीवानों में genetic recombinations है वो पाये जाता है तो genetic recombination है जीवानों में वो conjugation, transduction और transformation की दोवारा होता है जीवानों में कुछ plant characters है पोदों के समानता की अधार पर ये देखा गयागी plant characteristic in bacteria अर्थाद insum bacteria cell wall made by cellulose insum bacteria growth अर्थाद वर्दी पोदों के समानत तंतूवत वर्दी होती है autotrophic bacteria पोदों के समान बोजन के लिए कार्बनी पदार्तों का निर्मान करते है bacteria cell wall दोवारा cell wall दोवारा बोज्जे पदार्तों gloncin अवस्ता में absorption होता है इस परकार चे हम देखते हैं कि जीवानों है जीवानों के मुखे characters है जो यू bacteria है यू bacteria prokretic lec, mitochondria, chlorophyll, heavy rich cell wall प्रकार के होते हैं और यह वास्त्विक बेक्टिरिया होते है यह पाता है आ सक्णादा प्रकार्ला पाता है